एक रेलगाड़ी 90 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से एक 100 मीटर लंबे पुल को पार करने के लिए 10 सेकंड का समय लेती है। रेलगाड़ी की लंबाई मीटर में ज्ञात करें। देखिए रेलगाड़ी का चाल कितना है, 90 किलोमीटर प्रति घंटा। मीटर प्रति सेकंड में बदल लेते हैं क्योंकि यहाँ पर समय सेकंड में दिया हुआ है, तो उसको बदलने के लिए पाँच बटा अठारह से गुना करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, अठारह पंचे नब्बे, यानी पाँच गुना पाँच पच्चीस, पच्चीस मीटर प्रति सेकंड। डिस्टेंस निकालने के लिए क्या करते हैं, चाल गुना समय। यहाँ पर चाल है पच्चीस और समय है दस सेकंड, तो पच्चीस गुना दस दो सौ पचास, दो सौ पचास मीटर। अब ये दो सौ पचास मीटर का डिस्टेंस कवर किया है, लेकिन उसमें सौ मीटर का पुल है, तो सौ मीटर इसमें माइनस कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा, एक सौ पचास मीटर। यही रेलगाड़ी की लंबाई होगी, ऑप्शन नंबर बी।